दोस्तो ओम नमस्ष शिवाय दोस्तो रोजाना अपना राशी फल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बैल को दबा करके सलेक्ट आल कर लें धनू राशी वालो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ मई दोजार तेईस दिन रविवार के आपकी राशी के देनिक राशी फल के बारे में कि आपकी राशी वालो के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से आज आपको साफधान रहना होगा किन किन चीजों से आज आज आपको फायदा होगा आपकी आज बहग्यसाली अंक क्या रहेगा बहग्यसाली रंग क्या रहेगा आज आपके लिए कौन-कौन से उपाय लाबकारी शाबित होंगे और साथ-साथ आज आपके बहग्या का आपको कितना परतीसत साथ मिलेगा और साथ-साथ आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा इन सभी की पूर्ण और सटीक जानकरी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए आज का दिन दोस्तों आज आपका को कोई बड़ा सपना साकार होने वाला है इसलिए अपने कारे पर आज आप पूरी तरह ध्यान केंद्रित रखें कहीं पूंजी निवेश करना फायदेबंद साबित होगा विध्यार्तियों को पृतियोगिता सम्मंदी परिक्षाओं में उचित पहिणाम आज हांसिल होंगे साथ साथ कभी कभी आलस की वज़े से आपको अपने कारों में रुकावटे देखने को मिल सकती हैं ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापरवाही आपको आपके लक्षे से भटका देगी किसी प्रकार की दुविदा की इस्तिती में किसी अनुभवी व्यक्ति की सला आपके लि गोचर आपके लिए कोई सुब अवसर लेकर आ रहा है इनका भरपूर उपियोग करना आपकी योगता पर निर्भर करता है सबी काम आज आसानी से संपन होने से मन में प्रसनता और ताजगी बनी रहेगी साथ साथ ध्यान रखें कई बार कठोर वानी से अक्सर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोल चाल का लहजा थोड़ा नरम रखें काम के अधिकता का प्रभाब आपके स्वास्त पर भी आज पढ़ सकता है इसलिए आराम भी लेते रहें साथ साथ अचानक से ही कोई अधिक समस्या हल होने से अपने आपको आज आप तनाव मुक्त महसूस भी कर सकते हैं इस समय ग्रह इस्थती आपके व्यक्तित्व को प्रभाब शाली बना रही है घर तता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा साथ साथ आपको बता दें किसी अनजान व्यक्ति के साथ धन का लेन देन करते समय बहुत ही आज आपको सावधानी बरतनी होगी क्योंकि आप किसी प्रकार की धोका दड़ी का भी शिकार हो सकते हैं अति आत्म विश्वास भी आपके नुकसार का कारण बन सकता है साथि साथ आपको बता दे धार्मिक वे आध्यात्मिक छित्र में आपका विसेश आज रुजहन रहेगा इनकी वज़े से आपकी सोच अधिक शकारत्मक और संतुलित हो रही है ग्रह गोचर आपके पक्ष में हैं शबी कारें को योजनाबद तरीके से संपन करें साथि साथ आपको बता दे एगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इस पर काबू बना कर रखें क्योंकि इस वज़ा से कुछ लोगों के साथ आज संबंद आपके खराब भी हो सकते हैं फौन और मित्रों के साथ अपना समय बिलकुल भी व्यर्थ ना करें समय का आप सरियोप्यों करें साथ शाथ प्रॉपर्टी से संबंदित रुके हुए सरकारी काम आज पूरे हो सकते हैं इसलिए अपना पूरा ध्यान इन पर केंद्रित रखें पैसे संबंदी निवेश कर आज का दिन आप के लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों साथ इसाथ बात करें आज आपका वैवसाई करियर कैसा रहेगा तो दोस्तों आपको बता दें पिछले कुछ दिनों से जिन बिजनिस पार्टियों से अच्छी बात चती चल रही थी आज उनके बहतर प्रिणाम आप को प्राप्त होंगी नौकरी पेशा व्यक्तियों का कोई टार्गेट आज पूरा होने से उनको सुकून मिलेगा साथ इसाथ व्यवसाई के इस्थल पर आपका प्रभुत बना रहेगा करमचारियों का अपने करे के पृति पूरी तरह समलपन रहेगा जिसकी वजह से काम सम में पर आज आपके पूरे होते जाएंगे साथ नौकरी पेशा व्यक्तियों को बदलाव सम्मंदी कुछ अवसर भी आज प्राप्त हो सकते हैं साथ आपको बता दें प्रॉपर्टी के व्यवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होने की संभावना है भाग् साथ आपको बता दें मेडिया तथा मार्केटिंग सम्मंदी व्यवसाय से जुड़े लोग आज कुछ बहतरीन उपलब्दिया प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अपने संपर्क सुत्रों के साथ जादा से जादा समय व्यतीत करें साथ आज आपके उच्छ अधिकारियों के सा साथ अच्छे संबंद आपको कोई सरकारी टेंडर या फिर सरकारी संस्ताओं से संबंदित कोई बड़ा ओर्डर भी दिलवा सकते हैं साथ इसाथ नई नोकरी की तलास कर रहे लोगों को आज नोकरी प्राप्ती के भी योग रहेंगे जिससे उनको काफी खुशी कानुवा केरियर संबंदित आज का दिन आपके लिए अत्यंत लाबकारी और बहुती अच्छा दिलसाबित होगा दोस्तों बात करें आज आपकी लव लाइफ कैसी रहे गी तो दोस्तों आपको बता दें पती पतिनी के आपस में मदुर संबंद रहेंगे वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकालना घर के वातावरण को और खुसनुमा बनाएगा। साथिसाथ परिवार के साथ मरूरंजन वे सौपिंग में समय वैक्तित होगा। इससे घर में खुसी का माहौल व्याप्त रहेगा। साथिसाथ आज ऐ विवायत लोगों के लिए कोई अच्छा रिस्टा भी आने की उम्मीद है। जीवन साथी का स्वास्त कुछ आज नरम रह सकता है। साथिसाथ आपको बता दें पती पतनी के संबंद सामाने रहेंगे। साथिसाथ प्रेम संबंदों में कुछ गलत फैमिया भी उत्पन हो सकती है। कुछ ऐसा करें कि आपके बीच कुछ भी गलत फैमिया उत्पन ना हो। साथिसाथ आपको बता दें किसी नजदी की रिष्टेदार की तरफ से सुब सूचना मिलने से घर में खुसियां रहेंगे। तथा आपसे रिष्टे और अधिक मजबुत होंगे। लव लाइफ के नज़रिये से देखा जाए तो आज का दिन आपके लिए अच्छा दिन साबित होगा। अब दोस्तों बात करें आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तों आपको बता दें। आज किसी समय आपको ठकान और कमजोरी महसूस हो सकती है। खासी जो काम जैसी दिक्कते भी महसूस हो सकती है। आइरुवेदिक चीजों का आप अधिक से अधिक शेवन करें। और साथ शाथ आपको बता दें। वाहन से या फिर गिरने से चोट लगने की भी आज संबावना है। थोड़ी सावधानी बढ़ती। साथ शाथ शाथ आज आपके लिए भाग्यसाली अंक रहेगा तीन और भाग्यसाली रंग रहेगा सफेद और पीला। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए उपाए कौन कौन से लाबकारी शाबित होंगे तो दोस्तो आपको बता दें। आज आप गाय को सफेद मिश्क्तान खिलाएं ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा और साथे साथ आप आज अपनी स्रद्ध सामर्थ के नुसार अन धन वस्तर चटाई चार पाई पेठी की मिठाई मूँ देखने का शीसा आदी इन में से कोई भी सामगरी अपनी स्रद्ध सामर सामर्थ के नुसार गरीबों को जरुतमंदों को दान करें ऐसा करने से परिवारिक जीवन अच्छा रहेगा और आपको लाभ मिलेगा जै दोस्तों बात करें आज आपको आपके भाग्ये का कितना परती साथ मिलेगा आज आपको आपके भाग्ये का पूरे 89 परसेंट साथ मिलेगा हर हर महादेव जैब हुले नात